वास्ताव में समस्या वहां नहीं है जहां हम देख पा रहे हैं समस्या तो वहां है जहां हमारी नजर जाही नहीं रही है आज हम समझने वाले हैं कुम्भरासी के जीवन में उनके समस्या का कारण क्या है क्यों वो परिशान है और क्या उस परिशानी का कारण के सांसाथ उसका निवारन हो सकता है इस बात को ही हम जानने और समझने के लिए आप और हम यहाँ पर एकत्रित हुए है ये वीडियो कुम्भरासी के लिए का ऐसी वीडियो हो सकती है जो इनके जीवन में सफलता के स्रिष्ट मुकाम तक इन ही ले जा सके इसलिए ध्यान से समझेगा सबसे जो प्रथम पॉइंट होगा यही है नो ग्रहों का प्रभाव सौर मंडल में सभी के सभी नो ग्रह विद्धिमान है जिनके अनुसार हमें सुख और दु伖 की प्रापती होती है यूँक माने तो इस सभी ग्रह हमारे किसी ने किसी कारीचहतर को प्रभावित करते हैं जैसे की सनी देवता आपके अपने रासी पर ही विद्धिमान है सनी देवता कर्म के कारक है आपको कर्म प्रदान करेंगे इनकी द्रिष्टी दसन द्रिष्टी आप एक केरियर भाव पर है केरियर में कोई विसेश सफलता निकाल करके आपको दे जाएंगे और ये समय अभी चल भी रहा है और विसेश प्रभावी रहेगा 29 मार्च 2025 तक का करीब करीब 7 साल के समय पर क् हमारे जिवन में बहुत कुछ परिवर्तन हो जाएगा इसके लिए आप ये समझे कि सभी नौ ग्रहों में कौन से ग्रह हमें क्या फल दे रहे हैं सनी देव तर चलिए भई आपके रासी के स्वामी हैं आपको अच्छा पतिफल दे रहा हैं नेकिन दूसरे तरफ यहां पर देखिए रहु देव को जो आपके धन भाव पर हैं कई प्रकार से आर्थिक परिसानियों को दिला सकते हैं कई प्रकार से कौटुम्बिक परिसानी को दिला सकते हैं एक परिसानी गया नहीं कि दूसरा परिसानी के आना एक मानसिक सांती हमको मिला नहीं कि दूसरा फिर से असांती मिल जाना ये कहीं ने कहीं राहू का प्रभाव भी यहां पर हो सकता है क्योंकि राहू और केतु नैसरगिक रूप से दानाव ग्रह माने गए हैं और छाया कारा ग्रह होने के कारण से इनका एक सही पता भी नहीं चल पाता कि वास्ताव में हमें कब क्या करना है इसका चार महने से देव गुरु बीरस्पती वक्री अवस्ता में चल रहे हैं और आपके पराक्रम भाव पर हाला कि जब ये मारगी अवस्ता में हो चुके हैं जनवरी सन 2024 में एक पराक्रम में बृद्धी और विसेज बात इनकी दृष्टी जो पढ़ रही है सीधे आपके भागी की प्रबलता भी आपको अभी वर्तमान में देखने को सबसे जादा मिलेगा इसके लिए हमने एक वीडियो भी बनाया था जिससे आपने देखा भी होगा भागी का साथ है ऐसे कुछ टाइटल मुझे बहुत याद नहीं आ रहा है लेकिन उसको आपने देखा होगा इसके एकाद दो वीडियो के सेट ने पहले वो वीडियो बना हुआ था जिसमें हमने ये दिखाया था कि चार महिने में कौन से चमतकार होने वाले हैं हाँ मुझे याद आ गया चार महिनों का चमतकार था वो उससे आप देखिए समझेगा कि कैसे हम अपने जियन में लाभ जो हम धारन करते हैं हमने कहीं से भी सुना कहीं से भी देखा और किसी भी जियोतिसी ने हमें कोई रत्न सुझा दिया और उस रत्न को हमने धारन कर लिया अब हमने ये नहीं देखा कि हमारे बर्त चार्ट में जनम कुंडली में गरहों की स्थिति क्या है और हमने रत्न धार सारसुभ है अत्वासुभ इसे भी आप जान सकते हैं कौन सा रंग हमारे लिए अच्छा है मालिए कोई ग्रह आपके जनम कुंडली में अनुकूल नहीं है और आपने उसी ग्रह के रंग को आपने धारण कर लिया तो भाई उन ग्रहों की रस्मियों को ही तो आप आउसोसित क करेंगे और जिसके माध्धम से भी हमें कई प्रकार के परिसानियों का सामना करना पड़ता है तीसरा जो पॉइंट होगा सनी ग्रह जो की विलम के कारक हैं 2023 से आपके जीवन पे चलना है सनी देवता अब सनी देवता विलम के कारक है हमको क्या आप सिखा रहे हैं हमें धैर विलम के विलम क देवन पे अंतskastes यहीं पर हम गलती कर जाते हैं अपने कारे को बीच में रोग देते हैं या फिर वहां से निरास हो करके बेमन से हमोकार कने लगते हैं बस यहीं पर सनी के हम संपून संप्रभाव को अपने जीवन पर आत्मसात नहीं कर पातें था पार्त तीस साल बाद सनी देवता फिर से आएंगे तो इसलिए अभी का जो सवा साल का महिना है वो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है बहुत सफलता कारक हो सकता है फिर हमको राहू और केतु का प्रभावी मिलता है राहू धनभाव पर है और केतु देव अस्टम भाव पर है क लेकिन क्या वो परसानी हमारे लिए परसानी बनेगा या आगे चलके हमें वो एक बहतर रूप में निकल पाएगा क्योंकि काफी लंबे समय से यदि हम प्रतारित हैं तो हमें अब देखना पड़ेगा हमारा चतूर्थ नंबर का पॉइंट जो सबसे इंपोर्टेंट पॉ कोई भी प्रेडिक्शन आपके बर्थ चार्ट में यदि वहाँ पर जब तक हम उसे कैलकुलेशन नहीं करेंगे वो प्रेडिक्शन आपका सत्प्रतिसत सिद्ध नहीं होगा और जिससे करणार से यहां तो बताया जा रहा है कि सनी देवता आपके लगन में है आपके जीव एक एक पल कितना किमती है और वो कैसे काट रहा है जो बेक्ति दुख में है वो बेक्ति जानेगा लेकिन आपको करना क्या है अपने जनम कुंडली का विश्टेशन कराए किसी जानकार जोतिसी से जो गोचर में चल रहे हैं ग्रहों को मर्ज करके मिलान करके एक सही प्रेड हम यह जरूर चाहते हैं कि किस प्रकार से आप ग्रहों के माध्यम से अपने जीवन को बहतर बना सकते हैं हमारा कोई भी वीडियो आप निकाल करके देख लीजे हम सभी ग्रहों के माध्यम से आपको लाव दिलाने का प्रयास करते हैं और स्वयम के उपाय के द्वारा हम चा रही है महादसा मालेजे अभी एक उधारन देते हैं सनी की महादसा है 19 साल की दसा होती है सनी देव की अब इस दर्मियान क्या 19 साल ब्यक्ति सुख ही सुख प्राप्त करेगा या फिर दुख ही दुख प्राप्त करेगा ऐसा नहीं है जो अंतर दसा होती है जो दो साल तीन साल के लिए आती है, सनी की दसा की बात करें उस टाइम पर हमें बहुत ग्रोथ दिला जाएंगे या तो बहुत ज़्यदा उस सिमय पर प्रतारित करा जाएंगे तो ये डिपेंड करता है आपके बर्थ चार्ट में क्या जिती है और बहुत से लोग कमेंट में हमने सुना भी है, देखा भी है कि कुम्भ रासी सबसे बुरी रासी है लिख देते हैं भाईया ऐसा नहीं है कुम्भ रासी सबसे उर्जावान रासी है सबसे कर्म वसील यदि कोई रासी है वो कुम्भ रासी है और इसी करण से आपके सनी ही स्वामी बनते हैं कैसे आप बोल सकते हैं इसे हाँ प्राबलम यदि है तो उसके विकल्प पर ध्यान दिजे हमारे पाचवे नमबर पर जहां पर हमने देखा कि हमारे विश्वास की कमी और निरंतरता की कमी के कारण हमें प्रतिफल प्राप्त नहीं होता हमने कोई जाप किया पूजा किया तप अराधना कुछ भी किया हमने अब कुछ तो हम निरंतर नहीं रख पाते हैं और जिसने करण से हम बीच में छोड़ जाते हैं लगता हमें यह है कि हम कोई प्रयास कर रहे हैं लेकिन उसका प्रतिफल नहीं मिल रहा है हम कोई पूजा कर रहे हैं कोई जाप कर रहे हैं लेकिन भगवान तो हमारी सुनते ही नहीं ध्यान देजें वो सारे जगत की सुनते हैं आपके भला कैसे नहीं सुनेंगे विश्वासम फल दायकम आपने सुना होगा, आपका विश्वास ही आपको फल प्रदान करेगा, जो आपके जिवन में उन्नती दिला सकता है, और निरंतर वो प्रयास किजे, एक दिन भी यदि आप अपने सेवा की कारे को छोड़ते हैं, अपने इस्वर के प्रती, पिछले 21 इस दिन का प्रतिफल आपका नस्ट हो जाता है, इसने एक दिन भी आप ऐसा नहों, जिस दिन आप भगवान की सेवा न करें, अपने आस्था को बढ़ाना है, अपने विश्वास को बढ़ाना है, सुन रहे हैं आप यह दि कहीं से, क्योंकि सनी का प्रभाव अच्छा है, और मेरे जीवन में ऐसा घटित होगा, निश्चाय मानिये, जो हम सोचते हैं, जो हम देखते हैं, वो हमारे जीवन में सत्य घटित होती है, इस बात को आप समझेगा, अब महा उपाय के और चलते हैं, कौन से वो उपाय हैं, जिनका हम करके अपने जीवन में एक सफलता को प्राप्त कर पाएंगे, पकल डिजे अपने दूतियस को और एका दसेस को, क्योंकि इस कल्योग में धन की जो अगर बढ़ोतरी हो जाए ना, तो धनवान और गुरुवान सदयव पूजनी होगा इस कल्योग में, इस कारण से आपके दो धनेस बनते हैं, वित्त मंत्री बनते हैं, और ब्रिजपती देवता का जो सबसे अच्छा उपाय होगा, विश्नु सहस्त्र नाम का पाट, भगवान सिन नारायन की क्रिपा मिल जाती है, गुरु आपके मजबूत हो जाएंगे, एक नियम बनाईए, भरे तीन चार पेच का है, ठीक है, यदि हम अपने जिवने परिसान है, बाकी कारे को हमने बहुत समय दे रहे हैं, लेकिन अगर पांच मिनट, दस मिनट निकाल करके, भी यदि हमें कोई पाट करना पड़े, कोई पुजन करना पड़े, वो परमात्मा हमें बहुत कुछ दिला जाएंगे, विश्नु सहस्त्र नाम का पाट कीजे, केल या कोई आप समागरी देना चाहते हैं, तो उसमें कुछ हल्दी मिला करके उन्हें भोग दे सकते हैं, ये सब उपाएं आपके सफलता कारक धन दायक होगा, और आपकी इच्छाओं की पूर्ती कौन कराएगा, तो देख लिजे आपके एकादस भाव को, और सबसे बड़ी अच्छी बात और इक्तफाक की बात ये है कि कुम्भरासी के लिए इनके वित्तमंत्री और इनके लाभेज दोनों ही एक गरह बनते हैं, देवगुरु बिरहस्पती, इसलिए देवगुरु बिरहस्पती यदि आपके जियोन में पॉजिटी प्रभाव जब दे देंगे, बहुत कुछ, बहुत बड़ा लाभ दिला जाएंगे, क्योंकि बरहोत्री के कारक हमारे देवगुरु बिरहस्पती होते हैं, और अब तो भई ये मारगी अवस्था में भी आ गये हैं, तो इसलिए अपने आस्था पर अडिग रहिए, भगवान नारायन या नारायन के जो सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है, यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भाती इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा और हाँ यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी कीजिएगा पुना है एक बार फिर आप सभी के दिवस बहुत मंगल मैं हो इनी सुब कामनाओं के साथ जै स्रीराम